दोस्तों Amazon prime day sale 26 और 27 जुलाई को होने वाला है और हम सभी एक्साइटेड है इस सेल को लेके, क्योंकि जहाँ पे हमें बहुत सारे डिस्काउंट देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन क्या आप मुझे बताइए कि ये सच में सेल है, और अगर सेल है तो क्या कौन-कौन से प्रोडक्ट्स पे होने वाला है? तो इस वीडियो में आज हम आपको इसी सारी डिटेल्स के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स पे आपको सेल और ऑफर देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ कुछ टिप्स Happy Guide की तरफ से हमारे Happy Guide फैमिली मेंबर्स को, हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर्स को मैं देने वाला हूं, जिससे आप इस पूरे ऑफर को एकदम बोलते हैं ना, इस निचोड़ के इस्तेमाल करोगे और आपके पैसे भी बचाओगे और आप बढ़िया प्रोडक्ट्स भी लोगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए टंटा। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो Happy Guide. So let's get started. तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला सवाल कि Amazon Prime Day Sale में क्या हमें सच में डिस्काउंटेड रेट पे प्रोडक्ट्स मिलते हैं? तो इसका जवाब है यस, हमें प्रोडक्ट्स डिस्काउंटेड रेट पे देखने को मिलते हैं। लेकिन अब दूसरा सवाल उठता है कि क्या हर एक प्रोडक्ट्स पे? तो इसका जवाब है नहीं। प्राइम डे सेल बेसिकली एक मेगा इलेक्ट्रॉनिक डे सेल है जहां पे आपको प्रोडक्ट्स पे डिस्काउंट देखने को मिलता है, लेकिन ज्यादा करके जो प्रीमियरली जो डिस्काउंटेड प्रोडक्ट्स होंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे देखने को मिलने वाले हैं। और उसमें सबसे पहला प्रोडक्ट होता है वो अमेजॉन का ही होता है, जिसमें आपको हैवी डिस्काउंट देखने को मिलता है। जैसे अमेजॉन का एलेक्सा, फायर स्टिक और अमेजॉन की टीवी ले लीजिए, फायर टीवी, और जितने भी अमेजॉन के प्रोडक्ट्स हैं वो उस पर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिलने वाला है। और उसी के साथ ही साथ जो नए लॉन्च होते हैं, टीवी हो गया, स्मार्टफोन हो गया, और भी जितने प्रोडक्ट्स होते हैं, या फिर कोई नया ब्रांड है जो इंटर करना चाहता है इलेक्ट्रॉनिक की कैटेगरी में, वो इस समय अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च करता है Amazon Prime Day Sale में। तो यहाँ पे हमने समझ लिया कि हमें कौन-कौन से प्रोडक्ट पे डिस्काउंट मिलने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं एक टिप के बारे में जो आपके बहुत सारे पैसे बचाएगा। मान लीजिए आपको एक लेना है स्मार्ट टीवी सैमसंग का जो नया लॉन्च हुआ है 2021 का, वो अगर आपको लेना है तो सबसे पहले आप उसको अपने कार्ट में ऐड करके रखिए, और जैसे ही सेल शुरू होता है रात के 12 बजे, उसमें कार्ट वैल्यू चेक कीजिए कि आपको कितना प्राइस का डिफरेंस आ रहा है। मान लीजिए अगर वो टीवी 59,000 की है, अगर आपको 55 की मिल रही है, मतलब आपको 4,000 रुपए का डिफरेंस देखने को मिल रहा है, मतलब 4,000 रुपए आपके बच रहे हैं। लेकिन ऐसा ना हो कि 59 की जगह आपको और ज्यादा 65,000 का देखने को मिले। तो वहां पे हमें इस चीज का ध्यान रखना है कि पहले की प्राइसिंग कितनी थी और सेल शुरू होने के बाद की प्राइसिंग क्या होगी। तो ये चीज का ध्यान में रखते हुए आपको आपकी परचेस करनी है। तो इस समय मैं आपको यहां पे एक टिप दूंगा कि अगर आपको जो भी प्रोडक्ट लेना है इलेक्ट्रॉनिक के कैटेगरी में या फिर जो भी प्रोडक्ट है वो आप कार्ट में ऐड कर लीजिए, उसकी जो टोटल वैल्यू है या फिर हर एक प्रोडक्ट की वैल्यू है वो ध्यान रखिए, और जब सेल शुरू होता है उसके बाद की प्राइस देखिए, तो आपको समझ में आ जाएगा क्या आपको सच में डिस्काउंट मिल रहा है या फिर आपके साथ धोखाधड़ी हो रही या फिर आपके पैसे गलत जगह इस्तेमाल होने वाले हैं। दूसरी टिप मैं आपको ये देना चाहूँगा कि सेल के चक्कर में क्या होता है कि लोग थोड़ा सा मतलब बोलते हैं ना कि हाँ, उनको लगता है कि हर चीज पे ऑफर चल रहा है, ये ले लेते वो लेते, लेकिन उनको ये नहीं पता कि कल ये चीज सस्ते में मिल रही थी, सेल के चक्कर में उसकी प्राइस बढ़ चुकी है। ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि लास्ट ईयर एक साउंड बार था, वो छह हजार रुपए का मिल रहा था प्राइम डे सेल के पहले, और प्राइम डे सेल में मैंने उसकी प्राइसिंग साढ़े आठ या साढ़े आठ या नौ हजार रुपए के आसपास मैंने देखी थी। तो यहाँ पे सेल के चक्कर में लोग अपने आप को मतलब भूल जाते हैं भाई कि आ, क्या सस्ता है क्या महंगा है। तो सही प्रोडक्ट चुने और आपको जो लेना है वही ले। और सही प्रोडक्ट चुनने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में हमारे रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स डाले हुए हैं, वहां से जरूर जाके चेकआउट कीजिए। वहां पे आपको TV, washing machine, refrigerator, ACs और जितने भी मेगा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सब के सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और सारे के सारे प्रोडक्ट रिकमेंडेड है, आप जरूर जाके उसको चेकआउट कीजिए। और तीसरी टिप मैं आपको ये देना चाहूंगा कि Happy Guide यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, और हम आपके लिए बढ़िया बढ़िया डील्स इस प्राइम डे सेल के लेके आने वाले हैं, जो जेन्युइनली डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहे हैं। ये नहीं कि भाई हर चीज आपको बता देंगे बाकी लोगों की तरह कि भाई इस पे डिस्काउंट मिल रहा है, जिस पे जेन्युइनली डिस्काउंट होगा उसी की मैं वीडियो और आपको उसके बारे में बताने वाला हूं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए और उस समय पे आप परचेस कीजिए तो जिससे आपके पैसे बचे। और ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा यही था कि आप सही प्रोडक्ट खरीदे और डिस्काउंटेड रेट पे खरीदे जिससे आपके पैसे बचे। बस इसी के साथ अब मैं वीडियो को खत्म करूंगा, लेकिन उसके पहले अगर आप अमेजॉन प्राइम मेंबर नहीं हो तो उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी भी लिंक मिल जाएगी। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। तो till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye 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 bye.